Hey guys welcome to our channel my name is Afsar and you watching technical Afsar YouTube channel. तो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे instagram के कॉल्स के बारे में, क्योंकि क्या होता है, आपको instagram के ऊपर अगर कोई कॉल्स करता है तो ऐसे में आप उसकी वीडियो या फिर ऑडियो कॉल की जो आपको वहाँ पर नोटिफिकेशन देखने को मिलती है, जो कि कंटिन्यूसली आपके चैट के अंदर आपको देखने को मिल जाती है या फिर आपके कॉल्स या फिर आपके रूम सेक्शन के अंदर आपको दिखती है, आप उसको डिलीट नहीं कर सकते, आप उसको क्लियर नहीं कर सकते हैं। तो आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आप इसको क्लियर कर सकते हैं, क्या क्या सारी चीज़ें हैं एंड किस तरीके से वीडियो होने वाला है। आपको इस वीडियो को देखने के बाद ही समझ में आएगा, इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक कंटिन्यू करो। उसके बाद आपके जो भी डाउट्स है आप नीचे मुझे कमेंट के अंदर पूछ सकते हैं। तो गाइस देखो, यहाँ पर मेरे पास अभी रूम्स वाले सेक्शन के अंदर यहाँ पर कॉल्स वाला आइटम दिख रहा है, मतलब कि अभी मेरे पास रूम्स नहीं बल्कि कॉल्स वाला सेक्शन है एंड इस सेक्शन के अंदर मेरी जितनी भी ऑडियो कॉल वीडियो कॉल होंगी वो सारी कॉल्स हमें यहीं पर शो होती है। ज़्यादा देखने के लिए यहाँ पर हम सी ऑल के ऊपर क्लिक करेंगे एंड हमारी सभी कॉल्स हमें यहाँ पर देखने को मिल जाएंगी, जो कि हमारी मिस कॉल है या फिर रिसीव्ड कॉल है, आउटगोइंग या फिर इनकमिंग कॉल है। तो अब हम इसको किस तरीके से डिलीट कर सकते हैं, तो देखो यहाँ पर अगर हम लॉन्ग प्रेस करते हैं तो हमें कोई भी डिलीट वाला ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। अगर हम चार्ट्स के अंदर जाकर इसे डिलीट करने की कोशिश करते हैं तब भी हमें कोई भी डिलीट वाला ऑप्शन देखने को नहीं मिलता है। तो हम इस कॉन्टैक्ट को किस तरीके से डिलीट करें या फिर हम इस नोटिफिकेशन को किस तरीके से डिलीट करें, उसके लिए देखो एक हमें ऑप्शन देखने को मिलता है, उसके बारे में मैं बात करूंगा। साथ में मैं आपको और भी कुछ चीज़ें यहाँ पर बताने वाला हूँ जिसके थ्रू आप इसको डिलीट कर सकते हैं। तो मुझे यहाँ पर मेरे instagram के ऊपर मेरे एक फ्रेंड ने मैसेज किया कि भाई मैंने सारे जो भी मैसेजेस होते हैं उन सबको मैंने डिलीट कर दिया, लेकिन कॉल्स वाली जो नोटिफिकेशन है उसको मैं डिलीट नहीं कर पा रहा हूँ। तो उसको हम किस तरीके से डिलीट करेंगे। तो सबसे पहले instagram के ऊपर आप ऑडियो या फिर वीडियो कॉल के नोटिफिकेशन को डिलीट नहीं कर सकते हैं, उसको क्लियर नहीं कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इसका कोई भी लॉग ना बने और जो भी आप ऑडियो कॉल कर रहे हैं या फिर जो भी आप वीडियो कॉल कर रहे हैं उसका आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन ना दिखे, तो इसके लिए आपको instagram के ऊपर एक ऑप्शन देखने को मिलता है जिसका नाम है वैनिश मोड। मतलब कि एक डिसअपेयरिंग मोड है जिसको यूज़ करके आप किसी भी मैसेज को बिना डिलीट किए या फिर बिना इरेज किए वो ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाता है। अभी देखो ये मेरे पास है, अभी मैं सिंपली इसको ऊपर की तरफ अगर पुश करूंगा तो आप देख सकते हैं release to turn on vanish mode, और मेरा यहाँ पर वैनिश मोड ऑन हो चुका है। अभी हम क्या करेंगे, यहाँ पर इसको ऑडियो कॉल करेंगे। तो ये मैंने ऑडियो कॉल इसको किया मैंने कट, एंड कट करने के बाद यहाँ पर भी आप देख सकते हैं मेरे पास में दो लॉग बन चुके हैं, यहाँ पर दो नोटिफिकेशन आ चुके हैं कि मैंने यहाँ पर एक कॉल स्टार्ट किया एंड एंड किया। तो अभी यहाँ पर ये लेकिन आपके वैनिश मोड के अंदर ही रहेंगे। बट वैनिश मोड की एक खासियत है कि यहाँ पर आपकी जो भी चार्ट्स है, जो भी आपके कन्वर्सेशन है, तो आपकी ये सारी कन्वर्सेशन आपके छः घंटे के बाद ऑटोमेटिकली डिसअपेयर हो जाती है। तो जैसे कि हम यहाँ पर इसको टर्न ऑन करेंगे, टर्न ऊपर करेंगे एंड आप देख सकते हैं कि यहाँ पर अभी कोई भी लॉग नहीं बना है और नीचे सी टू डिसअपियरिंग मैसेजेस का ऑप्शन दिख रहा है। अभी यहाँ पर अगर हम क्लिक करेंगे एंड वैनिश मोड के ऊपर अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर वैनिश मोड को, वैनिश मोड की आपको पूरी जानकारी देखने को मिल जाती है कि भाई एक्चुअल वैनिश मोड के अंदर क्या क्या होता है। तो यहाँ पर आप किसी के भी साथ प्राइवेट मैसेज, प्राइवेट चैटिंग कर सकते हैं जिसके थ्रू आपका लॉग नहीं बनता है। तो इसके, इसको अगर आप यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली आपके जो कॉल्स के लॉग है वो नहीं बनेंगी एंड आप इसको आराम से डिलीट कर पाएंगे, मतलब कि ऑटोमेटिकली डिलीट हो जाएंगी। बट यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप ऐसा नहीं करते हैं और आपकी जो ये यहाँ पर कॉल्स वाला जो आपका सेक्शन है अगर आप इसको ख़त्म करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है। इसके लिए आपको कुछ भी नहीं करना है, अपने प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करके then यहाँ पर थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है, सेटिंग्स वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देना है। अब उसके बाद नीचे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट। आप इसके ऊपर जैसे ही क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर आप इसको पूरी तरीके से सेटअप कर लेंगे, आपको जिस भी तरीके से करना है। तो आप जैसे इसको यहाँ पर सेटअप कर लेते हैं तो सेटअप करने के बाद आपके पास से कॉल्स वाला सेक्शन हट जाता है, जिसके मदद से आपकी जो कॉल्स है वो आपके अलग वाले सेक्शन के अंदर आपको देखने को नहीं मिलेंगी, बल्कि वो आपके चैट के अंदर ही रहेंगी। तो देखो यहाँ पर मैंने कर लिया है। अब अगर मैं जाता हूँ अपने यहाँ पर तो अब ये कॉल्स वाला ऑप्शन दिख रहा है, बट मैं इसको क्या करूँगा, यहाँ से रिमूव कर दूंगा instagram के पेज को। एंड अब हम यहाँ पर instagram को ओपन करेंगे, then यहाँ पर अपने मैसेंजर वाले बटन के ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारा जो ऑप्शन है वो यहाँ से हट चुका है, जनरल दिखा रहा है सिर्फ और प्राइमरी दिखा रहा है, मतलब कि कॉल्स या फिर रूम्स वाला सेक्शन यहाँ से हट चुका है। इस तरीके से आप अपने कॉल्स या फिर रूम्स वाले सेक्शन को इनेबल भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर भी आप देखो जो आप पहले कॉल करते थे तो उसका आपको कॉल का ऊपर ही नोटिफिकेशन देखने को मिलता था, बट यहाँ पर हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे उसके बाद हमें ये वैनिश मोड के अंदर देखने को मिलेगा। अदरवाइज अगर हम इसको नॉर्मल मोड के अंदर अगर करते हैं तो उसी के बाद हमें हमारी पुरानी लॉग्स दिखेंगी। बट अगर आप चाहते हैं कि इसको आप पूरी कंप्लीट तरीके से आप इसको ख़त्म करें तो इसके लिए आप एक काम कर सकते हैं, आपको जस्ट इसकी प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको एक रिस्ट्रिक्ट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक करना है। अब रिस्ट्रिक्ट करने के बाद क्या होगा, जो भी आपका अकाउंट है आप ने अगर उसको यहाँ पर अगर डाल दिया है रिस्ट्रिक्शन मोड में तो सबसे पहले तो वो आपकी चैट के अंदर से चला जाएगा। चैट के अंदर से जाने के बाद वो आपके मैसेज वाले मैसेज रिक्वेस्ट वाले सेक्शन के अंदर आपको देखने को मिलेगा। अब उसके बाद यहाँ पर ही आपको सारी चीज़ें देखने को मिलेगी। अब आपको एक काम करना है, सिंपली इसको ऐसे डिलीट करना है एंड जैसे आप इसको डिलीट करेंगे अब आप देख सकते हैं इसकी कॉल लॉग या फिर जितने भी इसके मैसेजेस थे सब कुछ खत्म हो चुका है। अब इसके लिए हम क्या करेंगे, हमारे उस वाले अकाउंट के अंदर जाएंगे एंड उस वाले अकाउंट के अंदर जाने के बाद अब मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले यहाँ पर हम मैसेज करते हैं फिर से हमारे अकाउंट के ऊपर हाई का, एंड हाई मैंने यहाँ पर सेंड कर लिया है। और जो मैंने आपको वैनिश मोड के बारे में बताया है, अगर आप वैनिश मोड ओपन करेंगे तभी ये मैसेज शो होगा एंड शो होने के बाद जैसे ही सामने वाला बंदा इसको सीन करेगा उसके बाद आपकी ये लॉग्स भी खत्म हो जाएंगी। अब आप देखो यहाँ पर हमारी लॉग्स वगैरह सब कुछ खत्म हो चुके हैं। अब मैं आपको बताता हूँ हमने जो अकाउंट के अंदर चेंज किया था उस अकाउंट को हमने रिस्ट्रिक्ट किया था। सबसे पहले तो उसका आपको यहाँ पर मैसेज देखने को मिल जाएगा।
अब जैसे आप उसके मैसेज के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद आप उसके अकाउंट के ऊपर अगर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं उसके पुराने जितने भी मैसेजेस थे वो सभी डिलीट हो चुके हैं। इवन यहाँ पर जो कॉल्स की लॉग थी वो भी डिलीट हो चुकी है। अब हम इसको जस्ट अनरिस्ट्रिक्ट करेंगे एंड उसके बाद यहाँ पर हमारा फ्रेश वाला एक नया कन्वर्सेशन स्टार्ट हो जाएगा। आपकी कॉल लॉग्स वगैरह सब कुछ आप इस तरीके से डिलीट कर सकते हैं अगर आपको उसके पूरे मैसेजेस को ख़त्म करना है। अदरवाइज आप उसके रिसेंट कन्वर्सेशन को अगर डिलीट करेंगे तो डेफिनेटली यहाँ पर आपके सभी चैट्स वगैरह ऑटोमेटिकली डिलीट भी हो सकते हैं। बट रिस्ट्रिक्ट करने में एक आपका फ़ायदा है कि आप उसके मैसेज को बिना सीन किए, मतलब बिना सीन दिखाए आप उसके मैसेज को पढ़ सकते हैं। अदरवाइज यहाँ पर अगर वो आपको ज़्यादा परेशान अगर कर रहा है तो आपका वो अगर आप उसको रिस्ट्रिक्ट अगर कर देंगे तो उसके सभी मैसेजेस आपके रिक्वेस्ट वाले सेक्शन के अंदर ही आएंगे, तो बिना ब्लॉक किए भी आप ये काम कर सकते हैं। तो गाइस मैंने आपको बता दिया सारी चीज़ें डिटेल में, होप करता हूँ कि आपको सभी चीज़ें समझ में आ चुकी होंगी। और क्लियरली अगर मैं आपको बताऊँ कि कॉल लॉग को डिलीट करने के बारे में, तो डायरेक्टली क्लिक करके आप इसको डिलीट नहीं कर सकते हैं। बस अगर आपका कोई भी क्वेश्चन इससे रिलेटेड है तो नीचे आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। अदरवाइज अगर आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। अगर आप चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से प्रेस कर देना, क्योंकि इसी तरीके के इंटरेस्टिंग और हेल्पफुल वीडियोस मैं आप लोगों के लिए बनाता रहता हूँ। And thanks for watching, bye bye.